हेलो गाइस, फर्स्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बताने वाले हैं कि आप राशन कार्ड का स्टेटस कैसे चेक करें, वो भी 2021 का। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख रहे होंगे आवेदन की तिथि 22/1/2021, यानी कि 22 जनवरी 2021 को ये अप्लाई किया था और ये कहाँ तक पहुँचा है इसका प्रोसेस, वो सारी डिटेल्स हम निकालेंगे। तो सबसे पहले जो है आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है EPDS। ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है जिनकी मदद से आप सारी राशन कार्ड का डिटेल्स यहाँ से निकाल सकते हैं। यहाँ पे जो है EPDS Bihar government of Bihar पे क्लिक करना है। उसके बाद एक फिर से ऑफिशियल साइट खुलेगा। उसके बाद यहाँ से आप देख सकते हैं RC print, आपको यहाँ पे एक बार क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देता है, ये home, application status, back to EPDS site. तो आपको जो है एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है एक बार। उसके बाद यहाँ से आपको ज़िला चॉइस करना है, आपका जो भी ज़िला है यहाँ से आप चॉइस कर लेंगे। उसके बाद साथ ही यहाँ पे अनुमंडल भी चॉइस कर लेंगे। आ, कोई ऐसा ज़िला है जहाँ पे दो अनुमंडल होता है तो आप जो भी अनुमंडल में आते हैं आप वहाँ पे चॉइस करके टिक मार दे। उसके बाद RTPS संख्या यहाँ पे दर्ज करना है। तो चलिए हम RTPS संख्या दर्ज कर लेते हैं, क्योंकि ये हिडन रहेगा, इस RTPS संख्या को यहाँ पे नहीं दर्शा सकते हैं। तो गाइस यहाँ से जो है हमने RTPS संख्या दर्ज कर दिया है। उसके बाद 100 पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप 100 पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से फिर से आपको RTPS number यहाँ पे दिख जाएगा। उसके बाद एप्लीकेशन का नाम यहाँ पे दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे स्टेटस शो होगा। स्टेटस में ये लिखा हुआ है, अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा आवेदन की स्वीकृत के लिए स्वीकृत के लिए गई है। ठीक है, यानी कि वो स्वीकृत के लिए अभी अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा पास चला गया है और इसमें 8 से 10 दिन का प्रोसेस होता है। वर्किंग डेज में ये कार्ड अप्रूव हो जाएगा। I hope ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।